Hello friends, welcome to Student Pedia. आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बीएससी में कौन कौन से कोर्सेस है, कौन से सब्जेक्ट आपको मिलती है आपके रैंक के बेसिस में, सेलेक्टेड स्टूडेंट को कौन सी यहाँ पर जो है मिल जाएगी, इसलिए किस पे जो है प्रॉब्लम होती है, वेटिंग वालों को कौन सी सब्जेक्ट मिलती है, कितनी यहाँ पर सीट्स है मेल और फीमेल में, सब जानेंगे। इस वीडियो को पूरा देखिए, सारे डॉट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। सबसे पहले बतला दूँ, आप देख रहे होंगे कुछ सब्जेक्ट यहाँ पर मिसिंग है क्योंकि फैकल्टी जो है यहाँ पर दो फैकल्टी आपकी है, फैकल्टी ऑफ साइंस है और फैकल्टी ऑफ लाइफ साइंस है। इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पर फैकल्टी का काफ़ी बड़ा रोल होता है। बाद में यहाँ पर जो है बतलाऊंगा मैं आपको, सारे कुछ जानने को मिलेंगे। सबसे पहले जान लेते हैं यहाँ पर कौन कौन से सब्जेक्ट आपको फैकल्टी ऑफ साइंस में देखने को मिलती है, यहाँ पर कितनी आपके रैंक है तो इजली सब्जेक्ट आपको मिल जाएगी, कितनी रैंक है तो यहाँ पर जो है सब्जेक्ट आपको नहीं मिल पाएगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं सेलेक्टेड स्टूडेंट की। थ्री हंड्रेड रैंक है, कोई भी आपको सब्जेक्ट मिल जाएगा कुछ सब्जेक्ट को छोड़कर, जैसे कंप्यूटर एप्लीकेशन में सीट कम है तो काफ़ी लोग जो है अब जो है देखा गया है, ये रुझान अगर देखे तो यहाँ पर जो है कंप्यूटर एप्लीकेशन लेना चाहते हैं। ऐसे में जो होता है ये खत्म हो जाती है जल्दी, पर आपको 300 रैंक है, 400 रैंक है, आपको जो है प्रॉब्लम नहीं होता कोई भी सब्जेक्ट लेने में। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स में तो एकदम भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी, इसलिए आपको मिल जाएगी, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर जो है गर्ल्स की। गर्ल्स में सीट आपको पता होगा कम है यहाँ पर, उसमें अगर बात करें तो केमिस्ट्री आपको मिल जाएगी, मैथमेटिक्स और जो है यहाँ पर बता दूँ कुछ सब्जेक्ट है लाइफ साइंस में वो आपको यहाँ पर मिल जाती है, पर जो है जिसमें सीट्स आप देखेंगे कम है उस पर जो है प्रॉब्लम होती है। उनका भी बता दूँ थ्री हंड्रेड तक आपकी रैंक है, आपको जो है प्रॉब्लम नहीं होगी कोई भी सब्जेक्ट चूज़ करने में, चाहे वो फैकल्टी ऑफ लाइफ साइंस में हो या फैकल्टी ऑफ साइंस में हो। बात करते हैं चलिए सीट्स कितनी है। सबसे पहले आप जो है राइट साइड में देखिए मेरे यहाँ पर जो है आपको इंटेक जो दिख रहा है वो है मेल और फीमेल का यहाँ पर नंबर जो यहाँ पर ये चूज़ करेंगे। इसमें से थोड़ा आपको कम देखने को मिलेगा क्योंकि कुछ सीटें यहाँ पर रिजर्व हैं, तो जो है तीन चार या पाँच यहाँ पर जा सकते हैं उस पर। बात करें यहाँ पर फिजिक्स की तो 120 सीटें हैं बॉयज़ के लिए, फीमेल की बात करें 35, केमिस्ट्री की 120 आपको 65 देखने को मिलेगी गर्ल्स में, और यहाँ पर मैथमेटिक्स की बात करें 120, फीमेल्स के लिए 40, जियोग्राफी की 45, 30 यहाँ पर गर्ल्स को देखने को मिलेगी। यहाँ पर जियोलॉजी की बात करें 100 और यहाँ पर जो है फीमेल में 30, स्टैटिस्टिक्स 60 और जो है फीमेल 30, इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री 20 और जो है फीमेल में 10, कंप्यूटर एप्लीकेशन 40 और जो है फीमेल में ये है 10। आप सोच रहे होंगे फीमेल का कम क्यों है, बता दूँ उनकी क्लासेस अलग चलती है, कैपेसिटी क्लास की कम है वहाँ पर और कॉलेज भी उनका अलग है। मेन कैंपस में ही कंफ्यूज मत होइएगा आप, यहाँ पर मेन कैंपस में ही आपका, ठीक है। तो ये आपने देख लिया, यहाँ पर बतला दूं अब आपकी रैंक यहाँ पर जो है सेलेक्टेड लिस्ट में भी ख़राब रैंक है, मान लेते हैं आपको ऐसा लग रहा हो सेलेक्टेड स्टूडेंट तो आप लकी है सेलेक्ट हो गया, पर यहाँ पर जो है आपको लग रहा है कि नहीं मिल पाएगा मुझे सब्जेक्ट, तो बतला दूँ यहाँ पर प्रॉब्लम होगी सिर्फ कंप्यूटर एप्लीकेशन में, और जो है हो सकता है आपको यहाँ पर प्रॉब्लम हो लाइफ साइंस के सब्जेक्ट में, बाकी किसी में भी आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, ठीक है।
और देखिए यहाँ पर जो है आप आपकी रैंक हो सकता है वेटिंग में आई हो, वेटिंग वालों को कौन सी मिलती है सब्जेक्ट। काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन होता है यहाँ पर कि वेटिंग में है कौन से मिलेंगे हमें सब्जेक्ट। बॉयज़ की बात कर रहा हूँ, फिर गर्ल्स की बात करेंगे। यहाँ पर बॉयज़ की बतला दूँ 200 वेटिंग तक है, physics, chemistry, mathematics, geology, geography, statistics ये आपको मिल जाएगी, आसानी से मिल जाती है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता। याद रखेंगे टू से थ्री तक है तो ये सब्जेक्ट आपको मिल जाएंगे। उससे जो है ऊपर में है तो कौन कौन से सब्जेक्ट मिलते हैं आपको, स्टैटिस्टिक्स स्टैटिस्टिक्स मिल सकते हैं, जियोलॉजी मिल सकते हैं, जियोग्राफी मिल सकते हैं। और जियोग्राफी जो है आखिर तक वो स्टूडेंट को मिलता है, जियोलॉजी भी आखिर तक स्टूडेंट को मिलता है। वेटिंग में पीछे रैंक है, ये सब्जेक्ट जो है आपको ऑफर की जाएगी, बाद में अपग्रेड होता है। याद रखिए बाद में जो है एक ऑप्शन होता है आपके पास, अगर आप अपने सब्सिडरी सब्जेक्ट पे अच्छा स्कोर करते हैं तो वो जो है अपग्रेड हो जाता है। तो ये जो है आपके पास बात की चांस। वही गर्ल्स की बात करें, गर्ल्स में कौन कौन सा सब्जेक्ट वेटिंग वालों को मिलता है। बात करें वेटिंग में अगर है तो केमिस्ट्री आपको यहाँ पर मिल सकती है। बात करें मैथमेटिक्स की तो वो भी मिल सकती है। लाइफ साइंस के सब्जेक्ट कुछ है वो आपको यहाँ पर मिल सकती है। और यहाँ पर जो है बतला दूँ आपको भी ज्योग्राफी लास्ट में देखने को मिलेगा, जियोलॉजी और स्टैटिस्टिक्स देखने को मिलता है। यहाँ पर चलिए लाइफ साइंस की देखते हैं, यहाँ पर लाइफ साइंस में क्या है, कौन कौन सा सब्जेक्ट है, कि कितनी यहाँ पर जो है सीट वहाँ पर है। तो देखते हैं लाइफ साइंस की, हम यहाँ पर देखते हैं फैकल्टी ऑफ लाइफ साइंस, ठीक है। यहाँ पर लाइफ साइंस आपको सर्च करना होगा, मैं दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पर जो है मैं दिखा दे रहा हूँ आपको, एक मिनट सर्च करने में जो है यहाँ पर काफ़ी बड़ी यहाँ फाइल है, फैकल्टी ऑफ लाइफ साइंस। तो ये जो है आपकी फैकल्टी ऑफ लाइफ साइंस यहाँ पर आ गई, faculty faculty of life science. ये जो है आप फैकल्टी ऑफ लाइफ साइंस देखिए, ये जो है आपकी फैकल्टी ऑफ लाइफ साइंस में भी काफ़ी सारे सब्जेक्ट आपको देखने को मिलेंगे। कौन कौन से सब्जेक्ट है मैं बता दे रहा हूँ आपको। देखिए यहाँ पर जो है तीन सब्जेक्ट आपको देखने को मिलती है। अब कौन कौन से सब्जेक्ट है, बायोकेमिस्ट्री, बॉटनी, जूलॉजी। सीट्स की बात करें तो यहाँ पर देखिए मेल्स की बात करें तो थर्टी सीट्स है बायो बायोकेमिस्ट्री में, बॉटनी में सिक्सटी सीट्स है, जूलॉजी की बात करें तो वहाँ भी सिक्सटी आपको सीट देखने को मिलेगी। फीमेल की बात करें तो यहाँ पर जो है थर्टी बायोकेमिस्ट्री में जो कि सिमिलर है यहाँ मेल के लिए, और बॉटनी की बात करें तो सिक्सटी यहाँ पर मेल्स के, फीमेल्स के लिए फोर्टी, जूलॉजी की फोर्टी फाइव है। यहाँ पर कौन से सब्जेक्ट आपको इजीली मिल जाते हैं तो बता दूं यहाँ पर जो है सीट से डायरेक्ट रिलेशन होता है। बॉटनी में यहाँ पर देखा गया है बॉयज़ ज़्यादा नहीं लेना चाहते यहाँ बॉटनी, हो सकता है लाइफ साइंस के सब्जेक्ट में ज़्यादा यहाँ पर जो है रुझान नहीं है, तो आपको जो है यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं होगी। वेटिंग में थ्री हंड्रेड तक है तो कोई भी यहाँ पर सब्जेक्ट मिल सकती है बॉयज़ में, पर यहाँ पर गर्ल्स में उल्टा यहाँ पर केस देखने को मिलता है। यहाँ पर जो है आप देखेंगे बहुत जल्दी यहाँ पर खत्म हो जाती है सीट जियोलॉजी, बॉटनी की और बायोकेमिस्ट्री की। अगर आपकी अच्छी रैंक है यहाँ पर टॉप 200 में है तभी जाकर ये सब्जेक्ट आपको मिल पाते हैं, अदरवाइज यहाँ पर बहुत मुश्किल होती है। कभी कभी जो होता है ये डिपेंड करता है स्टूडेंट्स में भी क्या कैसे स्टूडेंट आए, तो ये बता पाना बहुत मुश्किल होता है, पर अगर आपकी लक अच्छी होगी तो ये सब्जेक्ट आपको ईजिली मिल जाएंगे। अगर आपकी वेटिंग में है तो क्या ये सब्जेक्ट मिल पाएंगे, तो बतला दूँ बहुत मुश्किल है यहाँ पर ये सब्जेक्ट वेटिंग में मिल पाना। वेटिंग में नॉर्मली मैंने नहीं देखा यहाँ पर आपको ये सब्जेक्ट मिल पाता है।
तो अगर आपके जो है यहाँ पर लेना चाहते हैं तो इसे सब्सिडी में रख सकते हैं। पर एक बात आप बता दूं यहाँ पर फैकल्टी की, अगर आप फैकल्टी ऑफ साइंस से यहाँ पर रहते हैं तो यहाँ पर लाइफ साइंस को सब्सिडी बना सकते हैं, ठीक है। पर यहाँ पर आपका चेंज नहीं हो पाएगा कोर्स, बाद में अपग्रेड नहीं हो पाएगा। और यहाँ पर लाइफ साइंस से होते हैं तो यहाँ पर जो है फैकल्टी ऑफ साइंस वालों के सब्जेक्ट को आप जो है सब्सिडरी बना सकते हैं, पर अपग्रेड नहीं हो पाएगा वो। अपने ही फैकल्टी में यहाँ पर सब्जेक्ट अपग्रेड हो पाता है जिस पर आप अच्छा स्कोर करते हैं। जैसे आप जियोग्राफी ले लेते हैं, अपग्रेडेशन कराना चाहते हैं जियोलॉजी में, हो सकता है आपका अपग्रेड हो गया। तो यहाँ पर जो है इस तरह से चलती है, फैकल्टी ऑफ साइंस से ही फैकल्टी ऑफ साइंस में अपग्रेड होगी। और जो है लाइफ साइंस से लाइफ साइंस में, जैसे जूलॉजी आपने लिया, बॉटनी सबसी थी आपकी, पर आप जो है बॉटनी में अच्छा स्कोर करते हैं, सोचा आपने बॉटनी ले लूँ मैं, तो यहाँ पर जो है आप अपग्रेड करा सकते हैं, सीट खाली होगी तो आपकी जो है यहाँ पर सब्जेक्ट अपग्रेड हो जाती है। तो होप एक आपको आइडिया मिल गया हो, और जो है इसमें डिटेल्स में वीडियो बनाऊंगा, मेरे चैनल से कनेक्ट रहिए। Thanks for watching, best of luck.